नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल पे और हम एक बार फिर से हाजिर है एक latest वीडियो के साथ Regular PRT या आप बोल सकते हैं ETT Teachers की recruitment आ गई है बिल्कुल विस्तार से इसके बारे में हम बात करेंगे कुल पद है 1664 Online mode में आपको apply करना है अपलाई करने के अंतिम्तिती 23 मार्श 2020 है Age limit जो Unreserved category के लिए है वो है 18-37 साल अपर Age limit में category wise आपको चूट भी दी जाएगी तो सारे जानकारी विस्तार से आपको इस वीडियो के माधिन से प्रवाइड कराई जाएगी अगर आप interested है primary teacher की job के लिए तो वीडियो को शुरू से लेकि आकर तक जरूर से जरूर देखिएगा और इसी प्रकार की teachers की recruitment से जुड़ी हुई updates पाने के लिए हमारे इस YouTube चैनल को भी subscribe करें तो ठीक है दोस्तों अब शुरू करते हैं आज का अपना ये विडियो और देख लेते हैं इससे जुड़ी हुई सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इसके official notification और official website के माध्यम से सबसे पहले देखते हैं इसकी official website, official website है educationrecruitmentboard.com तो यहीं पे ये notification जारी किया गया है ये देखें लेटस circular के section पे आप देखेंगे new करके आ रहा है recruitment of 1664 post of ATT teachers आप इस पे क्लिक कीजिए जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे next window आपके सामने open हो जाएगी जो की है कुछ इस प्रकार से यहाँ ये advertisement दिया गया है public notice दिया गया है और यहीं पे आपको इन पदों के लिए apply करना है click here to register यहाँ पे click करके और ये recruitment आ रही है department of school education पंजाब की तरफ से अब इसका detailed notification डाउनलोड कर लेते हैं हम यहाँ पे click करके जो की है कुछ इस प्रकार से ये देखे 63220 को ये notification जारी किया गया है कुल पद है इसमें 1664 online mode में आपको apply करना है और category wise पदों का विवरण यहाँ पे दिया गया है आप यहाँ से देख सकती है और जहां तक essential qualification की बात ये देखे should have past graduation with minimum 55% marks in case of journal category candidates and 50% marks in case of schedule class schedule type and other backward class and physically handicapped category candidate तो journal category के candidates के पास graduation की डिगरी होनी चीए 15% अंकों के साथ और बाकी की other categories के लिए 50% अंकों के साथ तो graduation वालों को इसमें कुछ extra marks दिये जाएंगे वो आगे आपको बताया जाएगा बाकी जो minimum qualification required है वो है 10 plus 2 12th आपने कर रखी हो और उसी के साथ साथ 2 साल का आपके पास diploma हो elementary teachers training में या फिर D.A.D. आपने कर रखी हो 10 plus 2 के बाद और graduation के बाद अगर आपने elementary teachers training का course कर रखा है या फिर D.A.D. कर रखी है तो और अच्छी बात है क्योंकि graduation वालों को कुछ marks इसमें extra दिये जा रहे हैं और इसी के साथ PS TET का paper 1 clear होना आपका आवशक है अगर PS TET 1 आपका clear नहीं है तो फिर आप इनके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं और जो इसमें selection होगा वो होगा written के basis पे 100 number का आपका written exam conduct कराया जाएगा PS TET paper 1 की merit के basis पे इस बार selection नहीं होना है अलग से एक written exam होगा 100 number का उसके basis पे इसमें selection होगा और उसी के साथ साथ graduation में अगर आपकी first division है तो 5 number आपका extra दिये जाएंगे second division है तो 3 number और 3 division है तो 2 number आपको extra provide कराये जाएंगे जहां तक salary की बात है starting salary है 10,300 रुपए जो कि probation period में आपको दी जाएगी probation period complete होने के बाद जो regular pay scale है उसमें आपको transfer कर दिया जाएगा I.U.C.M.A. है एक एक दो हजार बीस को minimum 18 और maximum 37 साल होनी चाहिए बाकी category wise यहाँ आप पर इस limit में चूट भी दी जा रही है आप यहाँ से देख सकते हैं जहां तक application fees की बात है unreserved और OBC category के candidates के लिए 1000 रुपए application fees है S.C.S.T. category के candidates के लिए 500 रुपए application fees इसमें निर्धारित की गई है Online application का process इसका start हो चुका है 6 March 2020 से यह है official website जो मैंने आपको वीडियो के starting में दिखाई थी यहीं पे आपको इनके लिए apply करना होगा apply करने की अंतिम्तिती है 23 2020 तो ठीक है दोस्तो मेंन में सारी information इस recruitment से जुड़ी ही आपको provide करा दी गई है इसके official notification और official website दोनों का link आपको वीडियो के निचे description और provide करा दिया जाएगा तो ठीक है दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे like और share करें और इसी प्रकार की latest teachers की recruitment की update पाने के लिए हमारे इस YouTube चैनल को जरूर subscribe करें धन्यवाद